तो गाईज यहाँ पर मेरे पर डेली कमेंट्स आते रेडमी नोट नाइन प्रो मैक्स यूजर के लिए क्योंकि यहाँ पर उनको अभी तक इन्हेंस एडिशन का अपडेट देखने के लिए नहीं मिला है क्या अपडेट मिलने वाला भी है या फिर नहीं क्यूंकि जैनरी मीड जैनरी हो चुका है अभी तक अपडेट नहीं मिला Вы करें आपको इस वीडियो में बताने वालो अपडेट क्यूं नहीं मिला यै कभ तक अफ eigenlijk देखने के लिए मिल सकता है कौन सी डेट पर अपडेट आ सकता है वस इसके लिए वीडियो को एंड तक पूरा देखते रहना है काफी छोटा सा वीडियो रहने वाला है तो बात कर रेडमी नोट नाइन प्रो मैक्स यूजर की तो भाई यहां पर आप लोग के लिए शमद मैंने आ रहा है मतलब मीवाट 12.5 का इन्हेंस एडिशन का अपडेट शाओमी की तरफ से क्यों नहीं देखने के लिए मिल रहा है बट मुझे लगता है कि यहां पर अभी इसको पर टेस्टिंग चल रही है और यहां पर जो इससे पहले कुछ पाइलेट यूजर को अपडेट देखने के लिए मिला था जिसका बिल्ड नंबर था मीवाट 12.5.3.1 का तो वह जो अपडेट तो पाइलेट यूजर को मिलने के बाद फिर किसी भी यूजर को देखने के लिए नहीं मिला क्योंकि यहां पर अभी भी टेस्टिंग चल दी और यहां पर जो पाइलेट इजर को देखने के लिए मिला था उसमें शायद अभी कुछ बग्स वगरा देखने के लिए मिले हैं जिसको अभी तक डेवलोपर फिक्स नहीं कर पाए तो जैसे सारी चीज सकता है बट उसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा इंतजार काफी ज़्यादा कर चुके हैं काफी सारी यूजर काफी दादा टाइम हो चुका है क्योंकि अब्डेट नहीं मिला थोड़ा सा इंतजार करो आप लोगों जैनुवेरी एंट तक चांसे से कि अबडेट मिलना स्टार्ट हो सकते कुछ पब्लीक ली या फिर नया बिल्ड नमबर का अपडेट होगा तो कुछ बिल्ड पाइलेट यूजर को फिर से देखने के लिए मिल सकता है और थोड़ा से इंतजार तो करना ही पड़ेगा और जैसी सभी यूजर को मिलना स्टार्ट होगे मैं आ के लिए अलग से वीडियो के जरी आप लोगो बता दूगा तो फिलाल के लिए आप लोगो समझ में आया होगा अपडेट क्यों नहीं देखने के लिए मेरा कुछ इशू के वैसी अपडेट अभी थोड़ा सा डेले चल रहा है जैसे सबको ठीक्ता हो जाएगा अपडेट म पर दो फ्री में होता है खीक है मिलते हैं अगले वडियो में बाई